नमस्कार, S P N nine news में आपका बहुत बहुत स्वागत है। महाराष्ट्र में एक तरफ एकनाथ शिंदे वर्सेस Uddhav Thackeray चल रहा है, तो वहीं पर महाराष्ट्र में औरंगजेब भी खूब चर्चाओं में आ रहे हैं। आपको बता दें कि एन सी पी चीफ शरद पवार को लेकर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये बयान जारी किया गया था कि यहाँ पर औरंगजेब के एक तरीके से वंशज यहाँ पर आ गए हैं। शरद पवार को औरंगजेब बताया गया था भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। जिस तरीके से शरद पवार चुनावी मैदान में उतरते हुए यहाँ पर लोगों की मदद करते हुए नजर आ रहे थे, यहाँ पर शरद पवार मुस्लिम समुदाय की भी मदद कर रहे थे और जिस तरीके से महाराष्ट्र में हिंसा भड़की थी और Kolhapur का जो मामला सामने आया था, उस मुद्दे को लेकर शरद पवार ने शांति बनाए रखने की बात कही। उसके बाद यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये कहा गया कि यहाँ पर शरद पवार तो सिर्फ मुस्लिमों को इसलिए साधने की कोशिश कर रहे हैं ताकि यहाँ पर वोट बटोर सकें, इसीलिए उन्होंने यहाँ पर उनको औरंगजेब से संबोधित कर दिया कि एक दूसरे औरंगजेब का जन्म हो चुका है और वो है शरद पवार। ऐसे में इसी मुद्दे को लेकर सियासी गर्मी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आई। ऐसे में जहां पर ये बातें कही जा रही थी कि शरद पवार से इस तरीके की टिप्पणी गलत होती है, तो वहीं यहाँ पर Uddhav Thackeray ने भी अपनी चुप्पी तोड़ी है। Uddhav Thackeray कहीं ना कहीं पूरे माहौल को देखते हुए अभी अपनी चुप्पी साधे हुए थे, लेकिन अब अपने Saamana पत्र में काफी कुछ यहाँ पर Uddhav Thackeray उजागर करते हुए नजर आ रहे हैं। Uddhav Thackeray ने सीधे तौर पर उप मुख्यमंत्री devendra fadnavis पर निशाना साधा है कि अगर आप महाराष्ट्र की सत्ता पे रहते हैं और सत्ता संभालने नहीं आती है तो इस तरीके के बयान पेश मत करिए कि महाराष्ट्र में हिंसा भड़के। भारतीय जनता पार्टी का काम तो यही है कि पूरे देश में समुदाय के नाम पर भड़काएं और उसके बाद हिंसे और दंगे करवाएं, और वही काम अब यहाँ पर devendra fadnavis द्वारा किया जा रहा है। औरंगजेब शब्द का इस्तेमाल किया जाता है। ऐसे में औरंगजेब शब्द का इस्तेमाल करना ये साबित करता है कि तानाशाही को जन्म देना और यहाँ पर हिंसा को बढ़ावा देना यहाँ पर devendra fadnavis करते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे में Uddhav Thackeray ने साफ तौर पर कह दिया है कि devendra fadnavis की ये चुप्पी कई मायने यहाँ पर दिखाती हुई नजर आती है। एक तरफ तो महाराष्ट्र में माहौल को शांत ना करना, दूसरी तरफ यहाँ पर समुदाय के नाम पर हमला करवाना, इसी को लेकर Uddhav Thackeray ने ये मुद्दा उठाया। इसी के साथ साथ यहाँ पर एकनाथ शिंदे को भी घेरा गया क्योंकि वो भी भारतीय जनता पार्टी से हैं। और यहाँ पर अभी जो पूरा माहौल चलता हुआ नजर आ रहा है, कभी यहाँ पर जो लिविंग में रहते हुए एक शख्स अपनी पार्टनर की हत्या कर देता है, वो मामला भी यहाँ पर उठाते हुए Uddhav Thackeray Saamana पत्र में दिखाई दे, तो वहीं जो महाराष्ट्र के Kolhapur में हिंसा होती है उस हिंसा को दिखाते हुए यहाँ पर उन्होंने इन शब्दों को लेकर ये कहा है कि यहाँ पर devendra fadnavis को इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था।
और इस पूरे मामले पर चुप्पी तोड़ते हुए माफी मांगनी चाहिए थी और माहौल को शांत करवाने के लिए कदम उठाना चाहिए था, लेकिन ऐसा ना करना ये दिखाता है कि भारतीय जनता पार्टी ये मुश्किलों में आ चुकी है। इसलिए यहाँ पर अपनी चुप्पी साधे हुए कि अगर यहाँ पर कोई भी बयान देती है तो वही सवालों के घेरों में आ जाएगी। अब इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। धन्यवाद।